Bihar में लोग अब दो दिनों तक ऑनलाइन सरकारी सेवाओं का लाभ नहीं ले सकेंगे। दरअसल शनिवार और रविवार को ऑनलाइन कर्फ्यू होने जा रहा है, जिसके कारण सरकारी विभागों की Website दो दिनों तक बंद रहेगी। इस दौरान स्टेट डेटा सेंटर की भी सेवाएं पूरी तरह से ठप रहेगी। जिला कार्यालयों और विभागों में के जनता से जुड़े सभी कामों पर इसका असर दिखाई देगा। डेटा स्टेट सेंटर के मेंटेनेंस कार्य के चलते दो दिनों तक ऑनलाइन सेवाएं बाधित रहेगी। शनिवार और रविवार के दिन ऑनलाइन सेवाएं नहीं चालू की जाएगी। ऑनलाइन कर्फ्यू दो दिनों तक सरकारी विभागों में लगाया गया है। सभी Website बंद रहेंगे। आपको बता दें, इस दौरान सभी उपकरणों की जांच की जाएगी और इससे जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान भी किया जाएगा। सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने राज्य के सभी विभागों, डीजीपी, प्रमंडलीय आयुक्त, डीएम, एसपी को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी है। इसके मुताबिक सरकारी विभागों की Website पर रविवार रात और सोमवार की सुबह तक सुचारू हो जाएगा। बता दें कि Bihar में 44 सरकारी विभाग है। इससे जुड़ी सभी जानकारी और कई सेवाएं जनता को ऑनलाइन उपलब्ध कराई जाती है, मगर दो दिनों तक Website काम नहीं करेगा। दो दिनों तक Website काम नहीं करेगा, जिसके चलते आम जनता इस सेवाओं का लाभ नहीं ले सकते हैं। साथ ही इसके जरिए होने वाली गतिविधियां भी संचालित नहीं हो पाएगी। सरकारी पैसा भी ऑनलाइन ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। ऑनलाइन सेवाएं बाधित होने से आम जनता पर इसका असर देखने को मिल सकता है। आपको बता दें कि शनिवार और रविवार को ऑनलाइन कर्फ्यू रहेगा, जिसके कारण सरकारी Website करेगा। इसकी सूचना जनसंपर्क विभाग की तरफ से दी गई है। आदेश में ये कहा गया है कि कुछ मेंटेनेंस के कार्य हेतु इसे बंद किया जा रहा है। अगर आप ऑनलाइन पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो ये भी दिक्कत आ सकती है। रविवार की रात और सोमवार की सुबह से आप ऑनलाइन पैसों का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, तो आम जनता को इससे परेशानी हो सकती है। लेकिन जो गड़बड़ियां हो रही थी उसको देखते हुए ये फैसला लिया गया है कि ऑनलाइन कर्फ्यू दो दिनों तक लागू रहेगा। Bihar में 44 विभाग है। 44 विभागों से जो जानकारी मिलती है वो Website पर लोग चेक करते हैं, लेकिन कर्फ्यू लगने के कारण अभी इसे चेक नहीं किया जा सकता है, क्योंकि मेंटेनेंस का कार्य चल रहा है। Website जो भी खराब है उसको लेकर काम सभी विभागों के तरफ से किया जा रहा है। ऑनलाइन सेवाएं बंद रहेगी। स्टेट डेटा सेवाएं भी इस दौरान बंद रहेगी। ऑफिस में सभी विभाग के ऑनलाइन काम नहीं हो पाएंगे। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।